हुआ है पुर्वोरिंग डेर्ट इस्टुडेंट सिद्दात स्कूल दॉर्शर की यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है हम यहाँ पर बात कर रहें तेक अग्सादस के साइंस के बारी में और यहाँ पर अपना टोपिक चलेगा आज मानों की सवसंत अंतर के बारी में system of human सबसे पहली बात होती है कि जिसे कि हमने इस से पहले जो मानों के digestive system के बारे में बढ़ा था । digestive system का कारे होता है कि बोजन का पार्चन करना और पचित बोजन से आवसोशन करना वो किशका कारे था डाइजेट्टिव सिस्टम यहाँ पर बात करते हैं जो अपना रेस्पाइ रेटरी सिस्टम में है जो सवसंद अंदर होता है जिसे कि आप देखते होगे सामाने बोलचालमें कि जब हम क्या करते हैं O2 गरहन करते हैं CO2 बाहर निकालते हैं तो इसे क्या करते हैं सवसन करते हैं सवसन की परीवार से क्या होती है जब ओटू को गरहन करते हैं और से ओटू क्या करते हैं वातावन में मुक्त करते हैं इस क्रिया को हम क्या करते हैं सवसन करते हैं अब सवसन की पूर्ण रूप से डेफिनेशन क्या होती है कि हम क्या करते कि जो oxygen grand करते हैं इस oxygen के दोबारा जो आपके जो पोशक पदार जो कादेपदारत होते हैं इनका oxygen होता है ठीक है और oxygen होने की फलसुरूप हमारे को क्या मिलती है उर्जा मिलती है थता CO2 वर जल मुक्त होता है तो वो किरिया क्या कराती है आपकी सर्वसन कहलाती है तो यहां प पोल्चाल में और टू ग्रहन करना थता सी ओटू वाता वरण में मुक्त करना आपका क्या कलाता है सवस्वन कहलाता है तो टू ग्रहन करना और सी ओटू वाता वरण में मुक्त करना क्या कलाता है आपका सवस्वन कहलाता है ये तो बात हो गई सामने बोल्चाल में ठीक है दूसरी बात करते हैं कि यहाँ पे कि ओटू ग्रहन करते हैं किसके लिए ताकि हम पोशक पधारतों का ओक्शी करन कर सके जिसके फलसुरूफ ह हमारे को उर्जा प्राप्त हो सके तो उस किरिया को हम क्या कहते हैं क्या कहते हैं यहां पे सवसन कहते हैं तो सवसन की मुख्य जो मूल जो डेफिनेशन होगी वो क्या है यहां पे कि जो हम क्या करते हैं खादे पदात होते हैं इनके ओक्सिकरन है तो जो ओटू ग्रहन की है और इन खादे पदारतों का जब ओक्षिकरन हो जाता है उसके फल्सरूप हमारे को क्या प्राप्त होती है उर्जा प्राप्त होती है वो आपका क्या कहलाता है यहाँ पे सवसन कहलाता है क्या कहलाता है सवसन कहलाता है अब यहाँ पे आगे की बात आती है कि जो सफसन की किरिया होती है वो एक जेव रासानी किरिया होती है क्या होती है जेव रासानी किरिया होती है पहले डेफिनेशन लिख लेता हूँ पोसक पधातों का पधातों का ओक्सिकरन होना जिसके फ़ल सवरूप जिसके फ़ल सवरूप उर्जा प्राप्त होती है बहुत सब पदावत होते हैं जब हमने पढ़ाय कि डाइजेटिव सिस्टम के अंदर क्या होता है कि बोजन का पाचन हो जाता पाचन होने के पच्चाथ उस पच्चित बोजन से आवशक पवशक ततों का क्या किया जाता है आवशोशन किया जाता है तो आवशोशी जो पवशक ततों होते हैं उनका क्या होना ओक्सी करण होना जिसके फ़ल सवरूप आपको उर्जा प्राप्त होती है वो किरिया क्या कलाती है आपके आपके सवसन कहलाती है ठीक है और यहाँ पे जो उर्जा प्राप्त होती है एटीपी के रूप में यहाँ पे उर्जा प्राप्त होती है ठीक है इसके साथ ही यहाँ पे जब ओक्षी करण होता है ठीक है कोश है CO2 मुक्त होती है CO2 वाताओं में क्या हो जाती है कि अपने फीशмा और फेंपरो परवेस करती और CO2 बार निकलती है और गेसों का आदान परदान होता है ठीक है और गेसों का आदान परदान किसके मादम से होता है रक्त के मादम से होता है रक्त ओटू गेस को अपने अंदर गोल करके विविन अंगों तक उतको तक पहुचाता है थता उतको दोआरा उतपन CO2 होती है उस कि स्योट क्या होगी इस किरिया के दोरान स्योट क्या होती है मुक्त होती है ठीक है अब यहाँ पर देखो कि सवसं किरिया में सवसं किरिया में ग्रहाण की गई ग्रहाण की गई ओटू रक्त दोबारा सरीर के विविन अंगो थता उतको तक पहुँचाई जाती है याद रखने न कि हम जो सवसन किरिया में ऑक्सिजन गर्यन करते है उस ऑक्सिजन को हमारा जो रूदिर होता है वो अपने सरीर की परते कोशिका और परते कुटको तक क्या करता है पहुंचाता है ठीक है अब वो कोशिका क्या करेगी उस CO2 को तो ले लेगी काम में और जो कोशिकाओं के अंदर ओक्सी करन की किरिया हुई है और जो क्या मुक्तु है CO2 वो आपस किसमें डाल दती है रूदिर के अंदर तो फिर रूदिर क्या करता है उन कोशिकाओं से उत्पन CO2 को कहा तक पहुँचाता है फेपड़ो तक पहुँचाता है तो यहाँ पर फिर इसके बाद में थता कोशिकाओ द्वारा उत्पन CO2 को बुदिर फेप्रो तक पहुचाता है कहां तक पहुचाता है फेप्रो तक पहुचाता है ठीक है और फेप्रो के दोवारा फिर हम क्या करते हैं उसे वाताओन में मुक्तिक कर देते हैं तो याद रखेना कि देखो सवसन का मतलब क्या होता है कि हम जो ओक्सिजन घ्रहन कर रहे हैं फेप्रो से ठीक है यहां पर कोशिकाओ के अंदर जो CO2 मुखत होती है उसको रूदिर लेकर के वापस कहां पर पहुंचता है फेपड़ों में और फेपड़ों के द्वारा क्या कर दिया जाता है उसको वातावन में उसरजित कर दिया जाता है इस प्रकार की जो किरिया होगी वह आपकी सवसन कह बलाती है थार्थ घेसों का आधान परदान यानि CO2 ओटू का आधान परदान होना ही क्या होता है सवसन और सवसन किन-किन के मद्दे आपके इसमें कारियरत कौन रहता है वातावन रुदिर और कोशिकाओं तीनों प्रस पर क्या होती है इन तीनों के मद्दे क्या होती है क सब्सक्र saved अपके उपर्वाला तो वाताम वरन आपके जो ज़ुद्र और जो कोशिक होटी इन तीनों के मद्धिय क्या होती है संपन होती है स्मर्फन क्रेया वातावन से तो औरुतु She-O2 का अधान परदान होता है और बलेड क्या करता है O2-She-O2 को लाना और ले जाने का कारिय करता है और कोषिकाय क्या करती है O2-RidSeuation करती है O2-RigShow के दौआरा जिसे O2 के दौआरे क्या करती है A-TP के रूप में उर्जा का मोचन करती है यह किरिया क्या होती है सवसन होती है अब देखो सवसन की किरिया की दोरान क्या होता है कि जो ओक्सिजन होती है जिसे हम सुद्ध वायू करते है तो ओक्सिजन क्या होती है अपने नाग गले और स्वास नलियों से होती है कहा तक पहुंचती है फैपरों तक पहुंचती है तो होता है उससे होती है कहां पर स्वासनली कहां पर जाती है स्वासनली में ठीक है ना और फिर स्वासनली से कहां तक जाएगी वायू फेपड़ों तक कहां तक जाएगी फेपड़ों तक ठीक है और फेपड़ों के अंदर क्या पाई जाती है क्या पाई जाती है क्या पाई जात पतली है तिक है अब यहां पर देखो की कुपीकाओं की जिल्ली होती है पतली होती है और जो यह पतली अत्यन्त पतली होती है इसके अंदर क्या होता है रुदिर केसिकाओं का जाल पाये जाता है किसका पाये जाता है रुदिर केसिकाओं का जाल पाये जाता है रुदिर केसिकाओं का जाल पाये जाता है और जो रुदिर केसिकाओं होती है वह आपकी रुदिर वाइनिया होती है बिल्कुल महीन पतली वाइनिया होती है इन्हें महीन पतली रूदिर वाहिनी कहा जाता है कि ने कहा जाता है जो आपके इसके कूपी काओं की जो पतली जिल्ली होती है जिसमें जो रूदिर केसिकाएं होती है उनको महीन पतली रूदिर वाहिनी कहा जाता है रूदिर के सिकाओं को महीर पतली, अथात इनके अंदर रूदिर भैता रहता है, ये छोट-छोटी नलिकाओं होती है, जिनमें रूदिर भैता रहता है, और उसी रूदिर में क्या होती है, ओटू और सी ओटू का क्या होगा, आदान परदान होता है, तो याद रहना, कुप तो यहां पर जो रूदिर केसिका है पाई जाती है तो यहां पर कुपिकाओं की जिल्ली अतन्त महीन होगी जिसमें रूदिर केसिकाओं का क्या होता है जाल पाया जाता है कि रूदिर केसिकाओं में जो मतलब फेपरों की कूपिकाओं में कुपी काओं में जो सी ओटू बरीवी है वो तो रुदिर केसी काओं के रुदिर में डाल दी जाएगी और रुदिर के अंदर जो सी ओटू होती है वो कहाँ पर डाल दी जाएगी कुपी काओं के अंदर यहाँ पर रुदिर केसी काओं का जाल है और रुदिर कैसी काओं के जाद के अंदर क्या होगा यहाँ पर जो CO2 होगी ठीक है उसको बाहर निकाल करके कुपीकाओ मेए और कुपीकाओं की CO2 को रुदिर में मिला दिया जाएगा ठीक है इस तरह के से क्या होताए यहाँ पर सवसंग की किरिया होती है तो ये बात है कि और फिर हम क्या करते हैं कि फेपड़ों की दोबारा उससे CO2 को वाता हमें छोड़ दिया जाता है अब बात करते हैं मानों के सवसंत अंतर के बारे में मुके रुप्से सोरी तीन भागों में बांट रखाया आपके एक तो ऊपरी सवसंदंतर एक निचला सवसंदंतर और एक क्या होती है सवसंद मास पेसिया ठीक है तो उन तीनों की बारे में हम कले स्टडी करेंगे आज के लिए इतना ही धन्यवाद